Hello everyone this is Bharti and फिर से मैं आ चुकी हूँ एक पुराना मटका लेकर और आज हम इसका बहुत ही सुंदर सा यूज़ करने वाले हैं। सबसे पहले आप इस मटके की हालत देख लीजिए और यदि बैकग्राउंड साउंड में कुछ भी साउंड आए तो उसको इग्नोर करते चलना बिकॉज़ घर में थोड़ा बहुत काम चल रहा है रिनोवेट का। तो सबसे पहले आ, मैं आपको ये दिखा देती हूँ कि हम मटके को कट करने का पहले मैं ऐसे पागलों की तरह ऐसे कट करती थी सीरियसली और इसमें इतना ज़्यादा टाइम लग जाता था ना, फिर मैंने सोचा कि अब हम कुछ अलग ट्रिक यूज़ करते हैं। अब जहाँ से हमको मटका फोड़ना है, पहले तो एक सा, एक हाथों को पीछे एकदम पकड़ के रखना और हल्के हल्के हाथों से आपको मटके को ऐसे उसके जो सामने वाला मुँह है वहाँ पे ऐसे ठोकते जाना है, जिससे पूरी क्रेक आ जाएगी और आपका मटका अच्छी तरीके से टूट जाएगा। इसमें कोई ज़्यादा काम भी नहीं लगेगा, ना ज़्यादा ताम झाम वाला वर्क है। सो आप लोग देख सकते हो कि बहुत ही आसानी से हमारे मटके को हमने कट कर दिया है। खील वगैरह किसी की हेल्प नहीं थी, बस एक पत्थर की हेल्प थी। अब हम इसमें एक होल करेंगे, आप लोग देख सकते हो पीछे होल करना है क्योंकि हम इसमें प्लांट लगाएंगे। अब घर पे चल रहा है काम, तो यहाँ पे पुट्टी पाउडर आप लोग देख सकते हो, बिरला पुट्टी इतनी ज़्यादा आई हुई है, तो बस अब हमें इसका काम तो करना है। तो आपने थंबनेल देखा तो समझ ही चुके होंगे कि हम इसमें पुट्टी का यूज़ भी करेंगे। सो यहाँ पे आ, हम लोग जब हाथ से घोलते हैं ना वो अलग रिज़ल्ट होता है और यहाँ पे ये जो मशीन से घोल रहे हैं इसका रिज़ल्ट अलग है। आ, मैंने सोचा कि मैं हाथ से घुरी वाली ही यूज़ कर लूँगी, लेकिन जब ये काम चल ही रहा था तो मैंने थोड़ी इनसे ही लेकर अपने मटके में कर लिए। तो मैं आपको इसलिए ये दिखा रही हूँ कि इन्होंने मशीन से बहुत ज़्यादा फेंटी हुई है। जैसे कि हम लोग दही को फेंटते हैं घी बनाने के लिए, इस टाइप से उन्होंने इस पुट्टी को फेंटा है। एंड देखो रिज़ल्ट आप ही, इतनी ज़्यादा सॉफ्ट क्रीम टाइप की हो गई है, जैसे वो केक के ऊपर क्रीम लगी आती है ना, तो जैसे यदि आपके पास मशीन नहीं है, ऑफकोर्स मेरे पास भी मशीन नहीं है, वो तो घर में काम चल रहा था इसलिए मैंने कर ली। जब भी आप पुट्टी पाउडर लो बहुत फेंटो बहुत फेंटो और ऐसा रिजल्ट आएगा। अब बारी आती है मटके में अच्छी तरीके से पुट्टी लगाने की। सो आप लोग देख सकते हो प्रॉपर पूरे मटके में मैं पुट्टी लगाऊंगी और ये काम मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा था, कोई तामझाम वाला वर्क नहीं था। और जब आप ज़्यादा पुट्टी को फेंटते हो ना तो आप जैसा चाहो वैसा रिजल्ट ला सकते हो। बहुत लोग घर पे कोण बनाने की कोशिश करते हैं पुट्टी की, लेकिन नहीं बन पाती है। उसका यही एक कारण है कि हम पुट्टी में बहुत ज़्यादा पानी ऐड कर देते हैं और पुट्टी पाउडर बहुत ज़्यादा कम होता है। सो मैंने इसमें थोड़ी बहुत इस टाइप से डिज़ाइन कर दी थी, हाथ पे डबल डबल टैप कर करके, और हमारी ये सूख चुकी थी। एंड
ये हमारा काम है और ये हमारे लीडर हैं जो हमारा देखभाल करते हैं ना। तू करते हो ना? ये देखो पोस्ट मारने के लिए रेडी हो चुके हैं और हम अच्छे आना चाहिए पूरी वीडियो में, ये हमसे बोल के अब मासूम बन के सो चुके हैं। दिन भर यहीं, दिन भर यहीं, क्यों तू तू है ना?
शर्मा गई मैं हाय हाय। हम्म, अब लो। शर्मा गई मैं हाय हाय घबरा गई। <laughs> ओके गाइस तो अब हम इसमें काम करेंगे। ओके <laughs> सो इसमें uh, मैं करने वाली हूँ ऑयल पेंट से कुछ क्रिएटिविटी बिकॉज़ मैं इसको ऐसा सिंपल नहीं रख सकती। है ना तू तो?
अब बारी आती है दिल बनाने की। सो बस थंब को आपको पैंट में करना है और दिल बनाते चलना है। ऑफ कोर्स एक जैसे दिल बिल्कुल नहीं बनेंगे क्योंकि सबके दिल अलग अलग होते हैं। आई थिंक मैं इसकी बात कर रही हूँ। सो <laughs> अच्छी तरीके से दिल बना लेना है आपको एक एक करके और I know कि किसी का दिल का शेप अलग आएगा, किसी का जैसा आएगा, लेकिन जैसे भी हो आप बनाते चलो क्योंकि वाइट पे जो रेड कलर से हमने दिल बनाए हुए हैं। बहुत ही ज़्यादा बढ़िया और बहुत ही ज़्यादा औसम लग रहा है। मैंने जैसे कि आपको बताया था कि मैं अब मटके के नीचे डब्बे रखने लगी हूँ क्योंकि स्टैंड नहीं है अभी मेरे घर पे तो मैं हर मटके के अंदर जितना हो सकेगा मेरे से उतना एक डब्बे तो रख के रखूँगी बिकॉज़ पानी उसमें गिरेगा और लास्ट में हम पानी बाहर फेंक सकते हैं बिकॉज़ यदि ये पानी बाहर गिरेगा ना तो पूरा फोर्स गंदा हो जाता है मेरा। सो सबसे पहले हमने मिट्टी डाली एंड बात आती है इसमें हम लगाएँगे प्लांट। तो मैं इसमें येलो फ्लावर वाला प्लांट लगा रही हूँ। कमेंट करके ज़रूर बताना कि इस प्लांट को क्या कहते हैं। एंड मुझे तो पता है इसको क्या कहते हैं, लेकिन आप ज़रूर बताना। और ये सभी के घर में होगा ही होगा बिकॉज़ ये कहीं भी लग जाते हैं, कहीं भी दीवार पे फूल उग रहे हैं, छत पे फूल उग रहे हैं और मतलब कोने काचर हर जगह में ये वाले फूल लग जाते हैं, बहुत जल्दी लग जाते हैं। सो, अच्छी तरीके से मैंने आ, सबसे पहले तो इनको अच्छी तरीके से लगाया है एंड आप लोग देख सकते हो लगाने की प्रोसेस बहुत सिंपल है, आप सभी को आती होगी वैसे लगाना एंड दिस फाइनल रिजल्ट. आपको सच्ची में बताना है कमेंट करके कि आपको ये मटका कैसा लगा है। अपना आ, आ, पूरा क्रेडिट इसमें दे देना है आ, कमेंट में और प्लीज़ मुझे बताना ज़रूर कि आप मेरी वीडियो कहाँ कहाँ से देख रहे हो। सो बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।